प्रतिदिन बढ़ती जा रही है इस बात को ध्यान में रखते हुए यूपी सरकार ने एक बड़ा फैसला लिया है यूपी सरकार ने लगातार तीन दिन लॉकडाउन किया है ग्यारह, बारह और तेरह तारीखी सवधी में आवश्यक सेवाए एवं चिकित्सा सेवाए आवश्यक वस्तूओं की आपूर्ती पूर्मता खुली रहेगी रेलवे की सेवाए पूरी तरह जारी रहेंगे मालवाहक वाहनों पर कोई प्रतिवंद नहीं लगेगा ग्रामीन क्षेत्र के कार्खाने खुले रहेंगे लेकिन उनको सोशल डिस्टेंसिग का पालं करना होगा निर्मान कार्य जारी रहेंगे इस अबधी में आवश्यक सेवाओं से संबंधित कार्याले एवं प्रतिष्ठ से मुक्त सेवाओं से संबंधित अधिकारी कर्मचारियों का पहचान पत्र ही ड्यूटी पास माना जाएगा और उनकी आवाजाय को रोका नहीं जाएगा